हेलो एव्रिवान और वेलकम बाक तो माई चैनल जब भी हम कोई ऑनलाइन साइप देखते हैं जैसे की अमजन, फ्लिपकाट या मिंत्रा, जबॉंग या तो हम गूगल पे ही सर्च करते हैं अनारकली, कुर्तास, उसके बाद गाउन्स अचकल बहुत जादा ट्रेंड में हैं या फिर लेहंगा तो जो इमेज हमारे पास आती है जो हम स्क्रीन पे देखते हैं तो उनकी जो लेहंगा गाउन्स होते हैं उनमें बहुत जादा फ्लेयर होता है, फ्लफी से होते हैं और एकदम सीधे से नहीं होते हैं तो उसको देखने में हमें लगता है कि यह कितना सुन लेकिन जब भी हम उन्हें और पास रिसीव होते हैं तो हम जब उसको पहनते हैं तो वह एक बिल्कुल स्ट्रेट सा लुक देते हैं वह जो एक सेलिबरेटी लुक होता है जिसमें फ्लेयर सा लुक एक आता है वह नहीं आपाता है अगर हम टेलर से सिलवाते हैं खूब सारे फ पढ़ता है जो एक्चुल फ्लेयर किसी लेहंगा गाउन या अनारकली को मिलता है वो कैंकैंड की वज़े से मिलता है कैंकैंड एक बहुत मोटे मोटे जाली का सक्थ नेट होता है जिसको अगर हम अपने कपड़ों के अंदर एस लेयर लगा लेंगे तो वो हमारे कपड़ो जो को फुला देता है जो बुखाटी अच्छा एक लूग देता है है वी लूग देता है और देखने में भी काफी सुन्दा लगता है लेकिन अगर आप अपनी हर एक ड्रेस में कैंकैं लगवाएंगे तो काफी जाधा खर्चा हो जाता है हजार से 1.500 का जो कोस्ट होता है वो बढ़ जाता है तो इससे बचने के लिए मैंने order किया है Amazon से Can Can लहंगा या Can Can skirt जिसको आप अपने किसी भी अनारकली, गाउन या फिर लहंगे के नीचे पहन सकते हैं और एक बहुत प्यारा सा जो एक फ्लेयर लुक होता है, सेलिबरिटी लुक वो आप पा सकते हैं Amazon पे बहुत सारे Can Can की skirt अविलेवल हैं, जो मैंने order किया है उसका नाम है Generic Women's Tulate Two Layers Ball Gown Petticoat और ये कुछ इस टाइब का है अंदर से अब मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जो हमारा Can Can Amazon पे है वो दो टाइब का है एक skirt के नीचे hoop लगा हुआ है, iron की ring लगी हुई है और जो दूसरा skirt है, उसके अंदर कोई भी like ring नहीं लगी हुई है जो मैंने order किया है, उस वाले में hoop लगा हुआ है, ring लगी हुई है मैंने ये ring वाला इसलिए order किया है क्योंकि इस से जो shape होती है लहंगे की वो काफी अच्छे से maintain रहती है और ऐसा नहीं होगा कि एक दो wash के बाद आपके जो can can है वो दब जाए और आपका जो लहंगा है वो बिलकुल एकदम straight look देने लगे जो लोहे की hoop है, वो as it is रहेगी तो आपके जो लहंगे का flare होता है वो एकदम वैसे का वैसा ही दिखेगा अब मैं आपको ये unbox करके दिखाती हूँ और जो मैंने खरीदा है उसका price भी मैं यहाँ bubble में screen पे show कर दूंगी तो आप उसको भी देख सकते हैं बाकी Amazon की जो price होते हैं वो उपर नीचे होते रहते हैं तो आप उसको अपने कार्ट में save कर लिजे और जब भी उसका price कम हो तो आप पड़ा पड़ से order कर सकते हैं यह जो लहंगा है या skirt आप कह सकते हो इस hoop की मैं बात कर रही हूँ यह देखे आपको यहाँ पर एक यह ring type का लोहे की ring type का मिला हुआ है और इससे जो है आपका जो skirt है वो बिल्कुल घेरदार लगेगा तो यह देखे यह है ऐसे करके खुल के बन जाता है यह इतना बड़ा सा है जो यह net की quality है यह भी काफी अच्छी और सक्त है और यहाँ पर देखे शो के लिए उन्होंने last भी लगाई हुई है यह देखे यहाँ से आपको यह पहनना है यह यहाँ पर इलास्टिक की बैंड दी गई है तो आपको skirt की तरह इसको ऐसे पहन लेना है और फिर जो है आप इसके उपर से लेहंगा या गाउन या कुछ भी पहन सकते हैं तो इसको खरीदने से फाइदा यह हुआ है कि आपको बार बार अपने हर ड्रेस में कैन कैन लगवाने की जरूरत नहीं पड़ेगी यह मुझे शायद सारे 1100 रुपे का मिला है और आप Amazon का जो लेंग है उसका मैं आपको उसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी तो आप वहाँ पर जाकर चेक कर सकते हो और इसको चलिए मैं पहन के दिखाती हूँ कि अकेले कैन कैन आपको कैसा दिखेगा फिर लेंगे को उसके उपर पहन के दिखाऊंगी और उसके बाद जो है आपको दिखाती हूँ कि लेंगा बिना कैन कैन के कैसा दिखेगा तो चलिए देखते हैं कि कैसा लगता है तो ये है मेरी कैन कैन स्कर्ट जिसको मैंने अभी पहन कर आपको दिखाया है वीडियो में तो ये हूप वाली स्कर्ट है और देखे कितनी घेरदार और कितनी सुन्दर लग रही है अब ये जो क्लिप है इसमें मैंने लहंगे को कैन कैन स्कर्ट के उपर पहना है अगर आपने can can skirt पहन ली है तो फिर आप लहंगे को अपने सर के उपर से डालेगा क्योंकि नीचे से फिर लहंगा नहीं गुजेगा आपको लेकिन देखे कितना प्यारा और कितना सुन्दर flare आया है और hoop की वज़े से ये as it is रहेगा अब देखे बिना can can skirt के जो है मेरा लहंगा देखे कितना स्ट्रेट है और एकदम गिरा गिरा सा है कोई भी flare उसमें नजर नहीं आ रहा है एकदम स्ट्रेट कट है तो आशा करती हूँ कि मेरा आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो प्लीज मेरे चानल को सब्सक्राइब करिएगा बेल आइकन पे क्लिक करिएगा और धेर सारा लाइक करिएगा